हेलो, आज मैं बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स पे आपसे बात करना चाहती हूँ। जब से मैंने hiv की वीडियोस बनानी शुरू की हैं, कमेंट्स जो आते हैं, जो बच्चे क्वेश्चन पूछते हैं, उन्हीं का जवाब इस वीडियो में है। बड़े कॉलेजेस में मैं गई हूँ और लेक्चर्स दिए हैं, हमारे डिपार्टमेंट्स में से डॉक्टर्स जाते रहते हैं लेक्चर्स के लिए, तो उस उन लेक्चर्स के बाद भी जो बच्चे हैं वो हमारे पास इसी चीज़ के लिए आते हैं। किस चीज़ के लिए? Post exposure prophylaxis. Post exposure prophylaxis का मतलब है आपका एक्सपोजर हो चुका है hiv के लिए और अब आप बहुत घबरा गए हैं और अब आप बचना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे? पिछले लेक्चर में हमने बात की थी प्री एक्सपोजर प्रोफाइलेक्सिस। जब किसी को ये पता है कि मेरा रिस्क है, आने वाले टाइम में मेरा एक्सपोजर हो सकता है, तो वो पहले दवाई ले लेता है। अब हम बात करते हैं कि आपको पता भी नहीं था और अचानक आपका कोई एक्सपोजर हो गया है hiv के लिए। वो एक्सपोजर किसी भी फॉर्म में हो सकता है, हो सकता है आपको प्रिक लग गई हो, हो सकता है जैसे इंजेक्शंस वगैरह देते हुए, आईवी सेट लगाते हुए, हो सकता है कोई स्प्लैश हो गया हो। स्प्लैश किसी भी चीज़ से हो सकता है, ब्लड से या किसी भी other potentially infective material like amniotic fluid होता है, बच्चा जिस थैली में होता है वो जो पानी होता है उसमें वायरस बहुत ज़्यादा होता है। कई बार वो डॉक्टर्स के ऊपर पड़ जाता है, आँख में चला जाता है या मुंह में चला जाता है। और उसके अलावा कैसे एक्सपोजर होता है कि कोई नीडल शेयरिंग का केस है, जो बच्चे इंजेक्शंस लगाते हैं, ड्रग्स लेते हैं, उन्होंने अगर पहली बार कहीं नीडल शेयर की है और फिर उनको डर हो गया कि अब क्या करें, hiv हो सकता है। तीसरा है सेक्सुअल एक्सपोजर का। बड़े बच्चे गलती करके आ जाते हैं किसी प्रोस्टिट्यूट के पास या सेक्स वर्कर्स के पास जाके उनकी सर्विसेज लेके आ जाते हैं और बाद में उनको स्ट्रेस हो जाता है कि वो जो सेक्स वर्कर था वो hiv पॉजिटिव ना हो और हमारा एक्सपोजर हो गया है तो हम क्या करेंगे। और पांचवा केस है सेक्सुअल असॉल्ट का। जैसे हमारे हॉस्पिटल में भी कुछ केसेस आते हैं रेप केसेस वगैरह, तो उन केसेस में भी हमको पोस्ट एक्सपोजर प्रोफाइलेक्सिस देना होता है। अब पोस्ट एक्सपोजर प्रोफाइलेक्सिस में हम क्या देते हैं, कितनी देर के लिए देते हैं और उसकी कितनी इफेक्टिविटी है। पोस्ट एक्सपोजर प्रोफाइलेक्सिस को हमें 72 आवर्स के अंदर स्टार्ट करना होता है। अगर हम नेचुरल हिस्ट्री देखेंगे वायरस की, hiv की, कि वो हमारी बॉडी में कैसे आता है और कैसे वो अपनी जगह बनाता है, कैसे वो हमारी बॉडी के सिस्टम को हाईजैक करता है, तो हमें ये पता लगेगा कि इस वायरस को प्रॉपर इस्टेब्लिश करने के लिए हमारी बॉडी में 72 आवर्स चाहिए। यानी 72 आवर्स के बाद ये काफ़ी तक हमारी बॉडी पे अपना मतलब कब्जा कर चुका होता है। ये लिम्फ नोड्स तक पहुंच जाता है 72 आवर्स में और वहां से ब्लड स्प्रेड के थ्रू ये पूरी बॉडी में डिसेमिनेट हो जाता है। तो अगर हम 72 आवर्स के अंदर medicine दे दें तो हम इसको रोक सकते हैं, लेकिन जितनी जल्दी medicine देंगे उतना इफेक्टिव है। विद इन 2 आवर्स हम अगर हम ये medicine स्टार्ट कर देते हैं तो इसका बेस्ट रिजल्ट है, एज अर्ली एज पॉसिबल। और एवरी आवर काउंट्स, हर घंटा इम्पॉर्टेंट है, जितनी जल्दी आप ले सकते हैं उतना अच्छा है।
हमें पीपी कितने दिन के लिए लेनी है? हमें पीपी 28 डेज के लिए लेनी है, 28 दिन, एक गोली नियमित रूप से, एक गोली रोज की। कौन सी गोली? TLD, टेनोफोविर, लैमिवुडीन, डोलुटेग्राविर, जो हम HIV patients को देते हैं, एक गोली रोज की, वही एक गोली रोज की हमें Post exposure prophylaxis में लेनी है। Post exposure prophylaxis कितना इफेक्टिव है? Post exposure prophylaxis बहुत इफेक्टिव है अगर टाइम पे दे दिया जाए, लेकिन ये 100% इफेक्टिव है ऐसा नहीं कहा जा सकता। कितना वॉल्यूम गया है वायरस का आपकी बॉडी में, जो सोर्स है वो medicine खा रहा है या नहीं खा रहा, उसका वायरल लोड कितना है, ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो हम लोग ये नहीं कह सकते कि 100% इफेक्टिव है, लेकिन अगर टाइम पे लिया जाए तो काफ़ी इफेक्टिव है। और अ, इसको हम जल्दी स्टार्ट करेंगे वो मैं आपको बता चुकी हूँ। और हम पेशेंट को गाइड क्या करेंगे अगर कोई Post exposure prophylaxis ले रहा है तो हम उसको ये कहेंगे कि अगर उसका एक्सपोजर हो रहा है तो अपने पार्टनर के साथ उसने कॉन्डम ज़रूर यूज़ करना है। स्लाइटेस्ट या रेयरेस्ट चांसेस में अगर transmission हो और उसका वायरल लोड बढ़ा बढ़ जाए तो उसके पार्टनर को इन्फेक्शन ना हो। प्रेगनेंसी प्लान नहीं करनी जब तक आपका थ्री टू सिक्स मंथ्स का विंडो पीरियड कवर होके आपका टेस्ट नेगेटिव नहीं आ जाता। Post exposure prophylaxis कहाँ से मिलेगा आपको? अगर आपका कोई मेडिकल एक्सपोजर है, मेडिकल फील्ड में है, प्रिक लगा है, स्प्लैश हुआ है, तो आपको post exposure prophylaxis ART centres में फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा। आपको एक Post exposure prophylaxis का फॉर्म भरना होगा और आपको वो फ्री में मिलेगा। लेकिन अगर आपका कोई sexual exposure है तो ये आपको फ्री में नहीं मिलेगा, इसके लिए आपको पे करके मार्केट से लेना पड़ेगा। तो ऑक्यूपेशनल रिस्क यानी जिनकी ऑक्यूपेशन है, जो काम कर रहे हैं लोगों के लिए, मेडिकल फील्ड में काम कर रहे हैं, उसके लिए कवर है। लेकिन sexual exposure के लिए या इंट्रावीनस ड्रग अब्यूजर्स के लिए या फिर सेक्सुअल असॉल्ट के लिए, सेक्सुअल असॉल्ट में फिर भी कभी दे दिया जाता है, लेकिन सेक्सुअल एक्सपोजर में हम लोग पीपी जो है वो नहीं देते। अब जो हम पीपी देते हैं उसमें किस पे डिपेंड करता है कि ये पूरी तरह बच पाएंगे कि नहीं, वो मैं आपको पहले बता चुकी हूँ कि पेशेंट का वायरल लोड कितना है, पेशेंट कौन सी स्टेज में है, पेशेंट रेजिस्टेंट तो नहीं है, तो इन चीज़ों पे डिपेंड करता है कि हमारा पीपी कितना इफेक्टिव है। आपको अगर मैं अपने सेंटर का डाटा बताऊं, ऑफिशियल है, मैं आपको प्रॉपर डाटा तो नहीं बता सकती, लेकिन जितने भी पेशेंट हमारे यहाँ से लिए हैं, बहुत सारे पेशेंट्स लिए हैं, उन सबका थ्री टू सिक्स मंथ्स वाला जो रिपोर्ट आता है वो नेगेटिव आता है, तो उनको transmission नहीं हुई। और अब हम बात करेंगे कि हमें करना क्या चाहिए। अगर हमें हमें needle prick हो गई तो हमें क्या करना चाहिए, या स्प्लैश हो गया तो हमें क्या करना चाहिए।
पहली बात है, हमें पैनिक नहीं करना, हमें रिफ्लेक्सली फिंगर को मुंह में नहीं डालना। मुंह में डालने से अगर हमारे मुंह में कुछ अल्सर्स या सोर्स हैं तो transmission के चांसेस हैं। हमें अपनी फिंगर को या जहाँ भी प्रिक लगा है उसे प्रेस करके ब्लड एक्सप्रेस नहीं करना या स्क्रब नहीं करना। उससे यहाँ पे फिजिकल ट्रॉमा होगा at the site of injury और फिजिकल ट्रॉमा से वायरस जो है फैसिलिटेट हो जाएगा, एंट्री उसकी वायरस की फैसिलिटेट हो जाएगी। अगर आप को भी कोई भी केमिकल लगाएंगे तो उससे भी वायरल एंट्री फैसिलिटेट हो जाएगी केमिकल ट्रॉमा के कारण। तो आपको सिर्फ रनिंग वाटर के आगे सिंपल सोप से, रनिंग वाटर से वॉश करना है और अपने Post exposure prophylaxis के लिए इमीडिएटली रिपोर्ट करना है। Post exposure prophylaxis सारे इमरजेंसी रूम्स और ओटीज में अवेलेबल होनी चाहिए, ताकि अगर एआरटी बंद हो, क्योंकि एआरटी सर्विसेज सिर्फ मॉर्निंग में शाम तक रहती हैं, दोपहर तक रहती हैं, तो उसके बाद अगर होता है तो आपके पास ओटीज में, माइनर ओटीज में, मेजर ओटीज में, इमरजेंसीज में Post exposure prophylaxis available होनी चाहिए और वो भी आपको टाइम टू टाइम उसकी एक्सपायरी चेक करते रहना चाहिए। तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है कि हमें पता हो, हमारे बच्चों को पता हो कि अगर उनसे कोई गलती हो गई है तो बचाव के लिए आ जाएं। सारी ज़िंदगी दवा खाने से अच्छा है 28 दिन नियमित रूप से एक गोली खा ली जाए। So precaution is better than cure. और इस बीमारी से लड़ने के लिए हमें इसके होने से पहले और इसके होने के बाद दोनों टाइम पे सतर्क रहना है, अपने आप को एजुकेट करना है और इस वायरस से फाइट बैक करना है। स्तम जीवम श्रद्धा। भगवान आपकी 100 साल की आयु करे। Thank you. अगले सेशन में मिलते हैं जल्द ही।